Genetic Drift हम कहते हैं अगर Allele Frequency के अंदर अचानक से कोई चेंज आ जाए, sudden change in allele frequency which occur by chance. अब जो Genetic Drift है इसका जो Allele Frequency है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि जब Genetic Drift होती है तो Genetic Drift के नतीजे में जो पॉपुलेशन का साइज है बड़ी तेज़ी से डिक्रीज कर जाता है। अब ना सिर्फ पॉपुलेशन का साइज डिक्रीज होता है बल्कि जो अलील्स हैं उनकी तादाद भी कम हो जाती है। अब अगर हम एक नॉर्मल पॉपुलेशन की बात करें तो बहुत सारे अलील्स ऐसे होते हैं जो कि पॉपुलेशन के बहुत सारे मेंबर्स के अंदर मौजूद होते हैं, यानी उनकी कॉपी मौजूद होती है। और अगर एक इंडिविजुअल किसी हादसे के नतीजे में ख़त्म हो जाता है, मर जाता है, तो क्योंकि उसके ऊपर जो अलील्स मौजूद थे वो दूसरे मेंबर्स के ऊपर भी मौजूद है, इस वजह से जो Allele Frequency के अंदर कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता, उसकी जो डाइवर्सिटी है उसमें फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन बहुत सारे अलील्स ऐसे होते हैं जो यूनिक होते हैं, जो पूरी पॉपुलेशन में से सिलेक्टेड इंडिविजुअल्स के ऊपर मौजूद होते हैं, जो उस मेंबर के अंदर यूनिक करैक्टर्स पैदा करते हैं। अगर किसी वजह से वो इंडिविजुअल जिस पर यूनिक जीन्स मौजूद थे वो मर जाता है तो फिर जो जेनेटिक डाइवर्सिटी है वो कम हो जाती है। और अगर एक दफ़ा एक अलील किसी पॉपुलेशन में से ख़त्म हो जाता है तो उसके दोबारा आने के चांसेस बिल्कुल नहीं होते, क्योंकि once an allele is lost from the population it will lost forever, ये कभी भी वापस नहीं आएगा। लेकिन अगर एक पॉपुलेशन का साइज बड़ा है, उसके अंदर कोई अचानक से कोई हादसा हो जाता है, तो उस हादसे के नतीजे में अगर बहुत सारे इंडिविजुअल्स की डेथ हो जाती है तो वहां पे बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि जो अलील लॉस हुए हैं उनकी कॉपी बाकी मेंबर्स के ऊपर मौजूद हो। लेकिन अगर पॉपुलेशन का साइज छोटा है और उसमें से काफ़ी इंडिविजुअल्स की डेथ हो जाती है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि इस पॉपुलेशन के अंदर जो यूनिक अलील थे उनकी तादाद कम हो गई है। इसका मतलब है कि जो जेनेटिक डाइवर्सिटी है वो काफ़ी कम हो गई है। अब इस स्लाइड के अंदर अगर हम देखें तो यहाँ पे एक Genetic Drift की वजह से एक जो इफेक्ट होता है जिसको हम बॉटल नेक इफेक्ट कहते हैं। यहाँ पे ये दिखाया गया है कि ये बॉटल है, इस बॉटल के अंदर बहुत सारे अलील्स हैं। यहां पे सिर्फ चंद अलील्स का जिक्र किया है। अगर इसके अंदर अलील्स की तादाद फॉर एग्जांपल हम कहते हैं टेन है या ट्वेंटी है, और किसी हादसे के नतीजे में ये जो पॉपुलेशन है इसका साइज बहुत छोटा रह जाता है। अब बहुत सारे अलील्स जो कि पहले इस पॉपुलेशन के अंदर मौजूद थे, अब वो अलील्स मौजूद नहीं रहे, पॉपुलेशन का साइज भी कम हो गया और जो जेनेटिक डाइवर्सिटी है वो भी कम हो गई। अब जैसे जैसे टाइम गुजरेगा, टाइम गुजरने के साथ साथ जो रिमेनिंग इंडिविजुअल्स हैं ये अपनी तादाद को बढ़ाएंगे और एक वक्त आएगा कि दोबारा से पॉपुलेशन का साइज उतना ही हो जाएगा जितना पहले था। फॉर एग्जांपल पहले पॉपुलेशन का साइज टेन थाउजेंड था और अचानक से हादसे की वजह से जो साइज था वो टेन थाउजेंड से रिड्यूस होकर वन थाउजेंड पर आ गया। बहुत सारे यूनिक किस्म के अलील जो उस पॉपुलेशन के अंदर मौजूद थे वो लॉस हो गए। अब जो रिमेनिंग इंडिविजुअल्स थे वो सर्वाइव करते रहे, ब्रीड करते रहे और आहिस्ता आहिस्ता एक वक्त आया कि दोबारा से उनकी तादाद बढ़कर एक हज़ार से दस हज़ार तक चली गई। अब यहां पे फर्क क्या हुआ? पहले जो पॉपुलेशन थी उसकी तादाद भी वन थाउजेंड थी, अब भी वन थाउजेंड है, लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या है कि पहले जो पॉपुलेशन थी उसके अंदर जो नंबर ऑफ अलील्स थे, वैरायटी जो जीन्स की थी वो ज्यादा थी। अब ये जो पॉपुलेशन है इसके अंदर जो अलील्स के अंदर जो वैरायटी थी, जो डाइवर्सिटी थी, वो काफी कम हो गई है। अगर इस स्लाइड के अंदर हम देखें तो यहां पे ये एक बॉटल है जिसके अंदर बहुत सारे अलील्स हैं, इसके अंदर बहुत ज्यादा वैरायटी दिखाई गई है। उसके बाद ये बॉटल नेक है जो ये शो कर रहा है कि किसी हादसे के नतीजे में यहां पे जो इंडिविजुअल्स की तादाद है वो बहुत कम हो गई और यहां पे बहुत सारे जो जीन्स जो यहां पर मौजूद थे वो मौजूद नहीं हैं, सिर्फ चंद अलील्स मौजूद रह गए हैं, चंद इंडिविजुअल्स हैं जिनके ऊपर खास किस्म के अलील्स मौजूद हैं। अब आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे टाइम गुजरा तो दोबारा से पॉपुलेशन का साइज बढ़ गया, यानी पहले बॉटल, उसके बाद साइज बहुत बहुत कम हो गया, उसकी नेक के बराबर रह गया, लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि दोबारा से उनका साइज बढ़कर तादाद में वो पहले जितना हो गया। लेकिन यहां पे अगर हम देखें तो यहां पे जो अलील्स हैं उनकी तादाद बहुत कम है, आल्दो के इंडिविजुअल्स की तादाद तो ज्यादा है लेकिन यहां पे उतनी वैरायटी नहीं है जितनी पहले थी। तो ये जो इफेक्ट है इसको बॉटल नेक इफेक्ट कहते हैं और ये जो बॉटल नेक इफेक्ट है it is the result of genetic drift. अगर हम Genetic Drift की एग्जांपल आम रूटीन के अंदर लें तो जैसे हमारे कंट्री के अंदर बालाकोट के अंदर एक हादसा हुआ, वहाँ पे बहुत सारे लोग मरे। अब वहाँ पे हो सकता है कि बहुत सारे इंडिविजुअल्स ऐसे हों जिनके ऊपर ख़ास किस्म के, यूनिक किस्म के अलील्स हों। अब जो वहाँ पे तादाद कम हो गई थी, एक वक्त आएगा कि दोबारा से हो सकता है कि वहाँ पे पॉपुलेशन उतनी या उससे भी ज़्यादा बढ़ जाए, लेकिन जो अलील यूनिक इंडिविजुअल्स के ऊपर मौजूद थे जो लॉस हो गए हैं वो दोबारा से पॉपुलेशन के अंदर नहीं आ सकते, क्योंकि एक दफ़ा जो अलील ख़त्म हो जाते हैं वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाते हैं।